Hello students, welcome to the channel of Unacademy Bridge. Myself Asif Mumtaz. आप लोग क्या मुझे देख पा रहे हैं? Is I am audible to everyone? ठीक है, आज हम लोगों का Electrolysis का क्वेश्चन एंड आंसर सेशन है। अगर आप कुछ भी चाहें वहां से रिलेटेड आप पूछ सकते हैं। ठीक है, is I am audible to everyone? Hi hello, क्या मैं ऑडिबल हूं आप लोगों को? Yes yes yes. Hi Meena Pandey, how are you? आप लोग एक काम कर सकते हैं, मैंने जो Electrolysis यहाँ पर ऑलरेडी नोट्स बना के रखा है, पढ़ाया भी है पहले, आप मेरी प्रीवियस क्लास में भी देख सकते हैं। ठीक है, is it okay? सो एक बार मैं शेयर कर देता हूँ लिंक, आप लोग भी शेयर कर दीजिए। ठीक है, फील फ्री टू आस्क। अगर कोई भी इशू है, कुछ भी जानना है, कोई भी क्वेश्चन है, पहले Electrolysis से जो है वो पूछिए। अगर उसमें क्वेश्चन अगर नहीं होंगे then we can ask from any chapter. Please question पूछिएगा। आप लोग बोलते हैं कोई चैप्टर पढ़ाने के लिए, मैं हर चैप्टर को लेके आता हूं, उस दिन वो चैप्टर आके पढ़ लीजिए। बहुत सी क्लासेस मेरी रिकॉर्डेड भी है यहाँ पे। ठीक है, लाइव Electrolysis, बस मैं आप लोगों को देख नहीं पा रहा हूं, just give me one more minute. मैं ये लिंक शेयर कर रहा हूं, जब तक जितने लोग प्रेजेंट है वो लोग भी लिंक शेयर करें। चलो, कितने लोग आ गए हैं? Let me check once. Meena Pandey हैं, और बोलिए मीना, क्या जानना है आपको? अगर कोई भी क्वेरीज है तो फील फ्री टू आस्क। चलिए, लिंक शेयर हो गए हैं। और बताइए, देखिए Electrolysis क्या है, what is actually electrolysis? Chemical energy जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज होता है उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? Electrolysis. डेफिनेशन है बुक में दी हुई, बहुत अच्छी बात है, वो भी मैं शो कर दूंगा आप लोग को, किया भी हूं पहले, आप उसे याद भी कर लीजिए। ठीक है, मगर एक्चुअली Electrolysis क्या है समझने के लिए Electrolysis क्या है, एक केमिकल कंपाउंड आपका एनर्जी जनरेट कर रहा है, सो केमिकल एनर्जी किस में कन्वर्ट हो रहा है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। Is it okay? आप लोग जितने भी लोग प्रेजेंट है प्लीज लिंक को शेयर करते हुए चलिए दोस्तों। ठीक है, आइए, the word electrolysis can be split into two word. Electro आपका किस लिए यूज होगा? इलेक्ट्रिसिटी, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जो इलेक्ट्रिसिटी से होता है, लिसिस मतलब वो होना।
कंपाउंड दो टाइप का होता है, एक इलेक्ट्रोलाइट्स होता है, एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स होता है। इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होता है? जो आयंस में टूटता है। नॉन इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? जो आयंस में नहीं टूटता है। जो इलेक्ट्रोलाइट आयंस में टूटता है, अगर वो कंप्लीटली टूट रहा है तो उसे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं, और अगर पार्शियली टूट रहा है तो उसे क्या बोलते हैं? Weak electrolyte. Clear है? मैंने ये काफ़ी डिटेल में आप लोगों को पढ़ाया है, जिनका जो भी डाउट्स है वो बिल्कुल पूछ सकते हैं। Let's crack it with Unacademy. ठीक है, आप अगर Unacademy में सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो या फिर फ्री में भी क्लास करना चाहते हो और आप पहले बार एंटर कर रहे हो तो आपको एक पासवर्ड के तरह एक इनवाइट कोड देना पड़ता है, जो आपके स्क्रीन में आप टॉप मोस्ट में देख सकते हैं, वो इनवाइट कोड चल रही है, that is asif mumtaz. और अगर आप सब्सक्रिप्शन भी लेना चाहते हैं तो आप वो कोड डाल सकते हैं। वो कोड का बेनिफिट ये है कि आपको 10% मैक्सिमम जो Unacademy डिस्काउंट आपको मिल सकता है वो मेरे कोड से यहाँ पर आप दे के ले सकते हैं। वीक इलेक्ट्रोलाइट के बारे में बात किया, वीक इलेक्ट्रोलाइट में वीक एसिड वीक बेस है। देखिए ना कितने डिटेल में यहाँ पर लिखा है सब कुछ, मैंने कितने डिटेल में ये सब चीज़ पढ़ाया है। Is it okay? देख लीजिए एक बार, उसके बाद मैं पूरा डेफिनेशन लेके भी आया हूँ। वीक इलेक्ट्रोलाइट क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट क्या है। जब तक मैं कुछ और भी लिंक शेयर कर देता हूँ, क्योंकि बहुत लोग ने मुझे बोला था, हो सकता है वो भूल गए हों। देखिए आप लोग ये चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए सबसे पहले, Unacademy Bridge, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर यहाँ पर 9, 8, 9, 10, NTSE foundation, अलग अलग कैटेगरी है, foundation NEET, foundation JEE, सभी की क्लासेस होती है। तो आपको रेगुलर यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, साथ साथ जो मेरे साथ जुड़े हैं मेरी भी नोटिफिकेशन मिलते रहेगी, आपको पता रहेगा कब है। ऐसे भी मैं बता देता हूँ, मैं मंडे टू फ्राइडे 2:30 बजे से यहाँ पर प्रेजेंट रहता हूँ, मंडे टू फ्राइडे। सैटरडे भी लेता हूँ, मगर वो टाइमिंग मैं एक दो दिन पहले फिक्स करता हूँ, मगर Monday to Friday 2:30। Is it okay? कितने लोग आ गए एक बार मुझे इन लोगों की चैट देख लेने दीजिए। मीना is there और दानिश अहमद अंसारी साहब, आप मशीन लर्निंग को भी का भी क्लासेस दीजिएगा। जी नहीं, मैं केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ दानिश अहमद अंसारी, क्या आप मुझे जानते हैं? I don't give classes for machine learning. ठीक है, अगर किसी की कोई भी क्वेरीज है तो बिल्कुल पूछ सकते हैं, कोई भी इशू है। देख रहे हैं आप लोग किस तरह से। अब इलेक्ट्रोलिसिस का डेफिनेशन देखिए, it is a decomposition और dissociation of a chemical compound और electrolyte in aqueous or fused state by the passage of electric current resulting in discharge of ions as a neutral atom at respective electrode. Molten NaCl, fused NaCl किस तरह इलेक्ट्रोलिसिस हो रहा है ये मैंने पढ़ाया, आप देख सकते हैं यहाँ पर भी मैंने पूरा आपको लिख के एक्सप्लेन किया है। ठीक है, Is it okay? Any problem regarding this? देख लो अगर कोई भी इशू है। ठीक है, देखूं किसी की कोई डाउट्स है। आप ये देख पा रहे हैं, थोड़ा सेशन को लाइक करते हुए चलिए फ्रेंड्स। चलो देखते जाइए, ये मैं पूरा आपको नोट्स दिखाते हुए चल रहा हूँ। Feel free to ask any questions. अगर आपको किसी भी जगह कोई भी डाउट्स है तो आप बिल्कुल मुझसे पूछ सकते हैं। देखिए aqueous copper sulphate using normal electrode, hi Faraz Khan. ठीक है, आप देख सकते हैं ये एक्वस कॉपर सल्फेट का इलेक्ट्रोलिसिस है। कॉपर सल्फेट क्या होगा, एक्वस में कॉपर आयंस में ब्रेक होगा, सल्फेट भी होगा, वाटर भी होगा। इसके थ्रू हम लोग क्या जानते हैं आपका, what fundamentally we know, cathode में क्या जाएगा आपका, cathode will adjust. Hi Faraz Khan, hi Piyush, hi. ठीक है, ये देखिए कॉपर जाएगा। क्यों ये दो में दोनों तो पॉजिटिव आयन है, कौन जाएगा, हाइड्रोजन, because electrochemical series, ठीक है, ऑफ कॉपर लोअर है, लोअर पोजीशन में है, मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी दिखाया है। बोलिए किसी की कोई भी डाउट्स है, फराज खान, पीयूष कुमार, आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। We are in Unacademy platform, the channel is Unacademy Bridge, please इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मंडे टू फ्राइडे 2:30 से यहाँ पर अवेलेबल रहता हूँ। At anode what will go, we know this thing, electrochemical series. ठीक है, फ्यूज्ड NaCl, molten NaCl, मैंने ये सब पहले पढ़ाया है आपको पूरा। ठीक है, आपको अगर किसी भी पोर्शन में कोई डाउट्स है, मैं आज जो आया हूं मैं लाइव क्लास के लिए आया हूं, आपका क्वेश्चन आंसर ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस। ठीक है, is it okay? मैं उसके लिए आया हूं, इलेक्ट्रोलिसिस के लिए आया हूं समझाने के लिए। अगर आपकी क्वेश्चन आंसर नहीं है तो मैं आपको पोर्शन दिखाते जा रहा हूं जो आपके सिलेबस में है और आपकी बेसिक कंसेप्ट को वो क्लियर करते हुए आगे जाएंगे। देखिए molten and fused NaCl, high mix up things. अपने फ्रेंड्स को सभी को लिंक शेयर कीजिए, ये लाइव सेशन है, लोगों को बुलाइए, जिनकी जो भी डाउट्स है फील फ्री टू आस्क। मैं फिर से आप लोगों को बोल रहा हूँ, feel free to ask. Molten NaCl आपने देख लिया, आइए और भी बहुत सी इलेक्ट्रोलिसिस। ये देखिए हमारा इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज है जो मैं आपको अभी दिखा रहा था। Copper is placed lower than hydrogen, so कभी भी इलेक्ट्रोलिसिस होगा और मल्टीपल कटायंस होगा तो वो कटायंस इलेक्ट्रॉड के पास जाएगा, सिर्फ एक जाएगा, वो कौन सा जाएगा जिसका पोजीशन लोअर है इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में। अनायन भी ये है, याद कर लीजिएगा। आइए एक्वस NaCl, ये आप देख रहे हैं एक्वस NaCl में आपका क्या है, सोडियम है।
chloride and water, ये क्या होगा, Na plus Cl minus। हो सकता है रेड कलर आपको थोड़ा रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा हो। वाटर में आपका क्या ब्रेक होके होगा, H plus OH minus। अब ये दो में कौन सा जाएगा आपका, ये दो में आपका हाइड्रोजन जाएगा because का लोअर पोजीशन है। ये दो में क्या होगा, OH माइनस लोअर पोजीशन है, आप चेक कर सकते हैं, ये रहा OH तो सबसे लोअर है। एट कैथोड क्या जाएगा, हाइड्रोजन। देख लीजिए हाइड्रोजन कैसे बन रहा है। एट एनोड क्या जाएगा, 4OH combine होके एक OH इलेक्ट्रॉन लूज करके OH, OH स्टेबल नहीं है, 4OH combine होगा 2H2O plus O2। किसी के कोई डाउट्स है तो feel free to ask, I am here to answer your queries. थोड़ा सेशन लाइक करते हुए चलिए फ्रेंड। देख लीजिए एक्वस कॉपर सल्फेट भी देख लीजिए। यहाँ पे अगर किसी को किसी भी पोर्शन में इशू है तो फील फ्री टू आस्क। देख लीजिए एक्वस कॉपर सल्फेट किस तरह हो रहा है, कैथोड में क्या जा रहा है, एनोड में क्या जा रहा है। कैथोड में कॉपर जा रहा है, एनोड में OH माइनस जा रहा है, तो सॉल्यूशन में क्या बच रहा है, H plus SO4 minus, तो ये मिलके क्या बन जाएगा, सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, देख लीजिए ये भी मैंने नीचे में लिख दिया, जिसे बैटरी एसिड भी बोलते हैं, जिसे बैटरी एसिड भी बोलते हैं। Thank you mix up things. और बताइए कैसे हो आप, कोई क्वेरीज है आपकी, कुछ पूछना है? अपने फ्रेंड्स वगैरह को भी ये सेशन के बारे में बताइए। मैं यहाँ केमिस्ट्री के लिए ही आता हूँ। लाइक कर दिया, thank you. और बताइए। चलो क्लियर एकदम ये इलेक्ट्रोलिसिस। चलिए और भी पोर्शन मैंने पढ़ाया था वो भी मैं आपको दिखाता जा रहा हूँ। देखिए फिर मैं इलेक्ट्रॉड्स के बारे में आया। देखिए electrolysis of fused and molten lead bromide, very important for ICSE and NTSE, बहुत इंपॉर्टेंट है ये ICSE and NTSE के लिए।
ठीक है, लेड ब्रोमाइड एक वाइट पाउडर होता है, 380 डिग्री सेंटीग्रेड में हीट करने से लेड एंड ब्रोमाइड आयन बनता है। ग्रेफाइट में क्या जाता है आपका, कैथोड ग्रेफाइट की होती है, लेड जाती है, जो सिल्वरी ग्रे डिपॉजिट होता है, सिल्वरी ग्रे डिपॉजिट, कोई भी सॉलिड अगर डिपॉजिट होता है कैथोड में तो क्या बोलते हैं, डिपॉजिट। ठीक है, एनोड में डिपॉजिट मतलब वही पीपीटी, एनोड में क्या निकलता है, रेडिश ब्राउन गैस। समझ में आ रहा है, जिसे आप फ्यूम्स भी बोल सकते हैं। देखिए ये क्वेश्चन है एमसीक्यू की, the observation seen when, चलिए आंसर यहां दिया हुआ है, not a problem. देख लीजिए एक बार क्वेश्चन देख लिया आपने, आंसर क्या है, सी है। ऑब्वियसली सिल्वरी ग्रे डिपॉजिट है वो कैथोड पे होगा एंड ब्रोमीन एनोड पे होगा। यहाँ पर देखिए ना क्या देखिए, silvery grey deposit at cathode and reddish brown deposit. ये तो डिपॉजिट नहीं होगा ना, ये तो गैस होना चाहिए ना, तो यही इस दो में डिफरेंस कर दे रहा है। यहाँ देखिए फ्यूम्स दिया है, ये फ्यूम्स तो नहीं होगा, डिपॉजिट होगा। यहाँ डिपॉजिट दिया है, ये डिपॉजिट नहीं, फ्यूम्स होगा। आ रहा समझ में क्या है? क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, पूरे लेड ब्रोमाइड के ऊपर ही बेस्ड है। ठीक है सर जी, कोई इश्यू तो बताइए, मैं फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं आप लोगों को, और अगर कोई डाउट्स नहीं है तो मैं सेशन ओवर कर दूंगा। देख लीजिए पूरा, आप लोगों को पूरा दिखा देता हूँ। क्वेश्चन 3 Electrolysis of acidified water, जिसे डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड बोलते हैं। धीरे धीरे स्टॉप करके इसको लिख लीजिए। देखिए यहाँ पर पूरा क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, पूरा देख सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। Aqueous copper sulphate using graphite electrode, फिर से उसके ऊपर क्या क्वेश्चन है वो दिए हुए हैं। ठीक है, इसी तरह मैंने काफी डिटेल में देखो, Using inert electrode आप देख सकते हो, कहीं पर कोई भी परेशानी है बिल्कुल पूछ सकते हैं, not a problem in asking question again and again. ठीक है, अगर कोई डाउट्स नहीं है आपकी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग सेशन ओवर कर देंगे। ठीक है, thank you everyone for coming, see you tomorrow at 2:30, bye, take care.